Hello friends, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू टॉपिक के साथ। आज की सेशन में हम बात करने वाले हैं typesofmeasurement. इस मुद्दे पे वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटिव है कि जो भी fresher civil engineer as per site काम करना चाहते हैं, जैसे आप कॉलेज से पास आउट अभी अभी हुआ है, या तो आप डिजाइनिंग फील्ड में जाना चाह रहे हो, या आप civil site engineer के तौर पे काम करना चाह रहे हैं एज पर साइट, राइट। तो दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब है जो भी फ्रेशर अभी पास आउट होके आया है तो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, राइट। कि साइट पे सबसे पहले आपको मेजरिंग टेप आना चाहिए, राइट। अगर मेजरिंग टेप आपको नहीं आता है मेजर करने के लिए या, आ, उसको रीड आउट करने के लिए, तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, स्पेशली उस पर एक वीडियो अलग से बना दी जाएगी, वो भी लाइव, राइट। तो आज हम सिर्फ बात करेंगे कि साइट पे जो भी वर्क कराते हैं वो कितने टाइप्स की हमारे पास measurement होता है, उसके बारे में बात करेंगे, राइट। तो typesofmeasurement, तो typesofmeasurement एक तरफ हम लेंगे inch and feets, inch inch कर देता सिर्फ, inch and feets, feets, right. तो पहला हमारा क्या था, इंच एंड फीट्स, ठीक है। दूसरा यूनिट हम कैसे measurement करते हैं एज पर साइट, मिलीमीटर, जिसको हम सूचित करना एम एम से, एंड मीटर्स, क्योंकि जगह नहीं है इसलिए एम एम का मतलब हो गया मिलीमीटर्स और एंड मीटर्स में, राइट। आपको क्लियर हो गया ये चीज। अब देखिए measurement कितने तरह के measurement होगा इंच फीट में, रनिंग फीट, रनिंग फीट्स, ये एक यूनिट हुआ हमारा। दूसरा हमारे पास आता है square metre, square sorry square feets, square feet, right, square feet. तीसरे हमारे पास आता है cubic, cubic feet, right, cubic feets कह दो, running metre, square feet, cubic feet. ये तीन डायमेंशन हमारा इंच फीट में आप एज पर साइट में जरूरत लगता है, जहां पे हमारा ड्राइंग इंच फीट में होता है, राइट। वही आपका अगर कंपनी कोई मल्टीनेशनल लेवल पे है, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, तो वो किस में काम करता है, किस यूनिट में, चाहे उसका ड्राइंग हो या एज पर साइट सुपरविजन हो या एज पर site engineer काम करा रहा हो, कोई भी, तो वो मिलीमीटर और, अ, मीटर में काम करता है। तो जस्ट वही है रनिंग, रनिंग मीटर, और हमारे पास क्या होता है, स्क्वायर, स्क्वायर मीटर, ठीक है। और तीसरा हमारे पास क्या होता है, क्यूबिक, क्यूबिक मीटर। लेकिन सबका शॉर्ट फॉर्म आप कैसे कर सकते हैं, आर एम, एक पहला नंबर को हम दे सकते हैं आर एम, शॉर्ट फॉर्म अगर साइड पे मेजरमेंट करने के बाद शॉर्ट फॉर्म, क्योंकि पूरा पूरा तो आप लिखोगे नहीं। और इस वाले पार्ट को हम क्या लिखेंगे, S Q M, S Q M, right. और तीसरे वाले पार्ट को हम क्या, क्यूबिक को क्या लिखते हैं, एम थ्री, एम पर पावर थ्री कर देते हैं तो मीटर क्यूब हमें समझ में आ जाता है, राइट। फिर जस्ट रनिंग को क्या लिखते हैं, R F T, running foot, R उठाया और फीट कर दिया एफ टी। फिर इसको हम क्या नाम दे सकते हैं, S Q, S Q F T, ठीक है। फिर इसको हम क्या नाम दे सकते हैं, cubic feet, C F T, right, C F T, ठीक है। तो आपको पूरी चीज समझ में आ गया होगा कि टाइप्स ऑफ मेजरमेंट अगर हम एज पर साइट काम करने जाएंगे तो हमें ये दो फ्रैक्शन, दो चीज हमें इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना, रख के ही काम करना पड़ेगा। जो हम पूरा एक रनिंग में होगा, एक स्क्वायर में होगा, एक क्यूबिक में होगा। रनिंग का मतलब हो गया सिंगल डायमेंशन, स्क्वायर का मतलब हो गया किसी चीज का एरिया आपने निकाला। सपोज करो कोई कमरा आपके पास 10 फुट बाय 10 फुट की है, अगर 10 मल्टीप्लाई 10 करोगे तो 100 हो गया, वो स्क्वायर फीट हो गया। सपोज करो कि क्यूबिक फीट कैसे निकालें, सपोज करो कि आप स्लैब कास्टिंग कर, कर रहे हो, स्लैब कास्टिंग मतलब स्लैब की ढलाई, लंबाई 10 फुट है, चौड़ाई 10 फुट है, और उसके ऊपर जो कंक्रीट की जो थिकनेस आप डाल रहे हो वो 6 इंची का डाल रहे हो, तो 6 इंची को बटे 12 से भाग दोगे तो आप फीट बनाओगे और तीनों को मल्टीप्लाई कर दोगे, मतलब क्यूबिक फीट में 3 डायमेंशन की मल्टीप्लाई होगी और स्क्वायर फीट में 2 डायमेंशन की मल्टीप्लाई होगी और रनिंग फुट में 1 डायमेंशन की मल्टीप्लाई होगी, राइट। तो जस्ट उसी प्रकार सेम एज अगर देखा जाए मिलीमीटर और मीटर में तो उसका भी कोई अलग से रॉकेट साइंस नहीं है, ये सेम एज इट इज ऐसे ही यूनिट होता है हमारा, राइट। तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब दोस्तों के साथ जरूर कीजिए ताकि उन्हें भी पता हो सके, क्योंकि आपके साथ कॉलेज फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए आप सभी से उम्मीद है कि अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ये बेसिक चीज़ पता चल पाए, ठीक है। और किसी भी टॉपिक पे अगर आप वीडियो बनाने के लिए कहोगे तो हम वीडियो बना देंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम सिविल रिलेटेड से ही वीडियो लेके आते हैं, ठीक है, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग वगैरह की। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।